और अगर प्राइवेट लिमिटेड है तो एक भी चलेगा वन पर्सन कंपनी के केस में। और प्राइवेट लिमिटेड अगर आपका नॉर्मल है वन पर्सन को छोड़ के तो दो होना चाहिए कम से कम। और इन सबसे पैसा लो। मान लो मैं सात पर्सन की बात करता हूँ, कंपनी बनाने के लिए आपने सात पर्सन को इकट्ठा किया तो सातों मिलके कंपनी में पैसा लगाएँगे। सातों मिलके कंपनी में जो पैसा लगा रहे हैं, मान लो कि दो दो लाख रुपए सातों ने लगा दिया तो कितने लग गए टोटल? चौदह लाख, दो लाख दो लाख। लेकिन हम इसको दो लाख रुपए को एक टुकड़े में बांट देंगे। हम इसे बोलेंगे भाई आपने दो लाख रुपए लगाया है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये हम आपको ऐसा नहीं बोलेंगे कि आपने दो लाख का कैपिटल लगाया है। हम क्या करते हैं, इसको टुकड़ों में बांट देते हैं दस के डिविजुअल में। मेनली दस के डिविजुअल में अगर हम बांट दे चौदह लाख को तो बनता है हमारा है एक लाख चालीस हजार डिविजुअल में। तो एक यूनिट में डिवाइड कर दिया। यूनिट में डिवाइड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसमें से जो भी सातों हैं उनके हिस्से में बांट देंगे। कितने कितने? बीस हजार और बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार। तो सर आपने तो बोला दो दो लाख लगाए, लेकिन बीस हजार कैसे हुआ? क्योंकि इनको मैंने बीस हजार रुपए का एक डॉक्यूमेंट दे दिया। मैं इनको एक पेपर पकड़ाऊँगा और पेपर पे मैं जैसे कि मान लो कि ये पेपर है, सिंपल पेपर होगा, ऐसा कुछ नहीं है, पेपर है, क्योंकि ये कंपनी के अंदर सारे एक तरीके से पार्टनर है। पार्टनरशिप फर्म में इसलिए इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि इसने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा दिया। कहाँ रजिस्ट्रेशन करवा दिया इसने? कंपनी एक्ट में। तो ये क्या बन चुका है हमारा कंपनी। इस तरीके का पेपर होगा। इस पेपर पे मैं क्या करूँगा, इसका नाम, जैसे मान लो पहले का नाम ए है, ए और उसका सारा डिटेल, और बोलूँगा इसको बीस हजार शेयर्स दे दिए गए दस रुपए का एक। आप उस बात की टेंशन मत लो कि शेयर्स क्या है, उसका कैपिटल ही है। बस मैंने बोला कि आपको बीस हजार शेयर्स दिए गए। तो अब ए नहीं बोल सकता कि भाई मैंने दो लाख लगाए, बोले मैं दो लाख लगाए तो मैं क्या बोलूँगा भाई बीस हजार शेयर मिले और एक शेयर का वैल्यू कितने हैं, दस रुपए, एक शेयर का वैल्यू। टोटल आपको बीस हजार शेयर मिल रहे हैं। तो बीस हजार शेयर्स क्या होता है हमारा, इस पेपर पे कंपनी का नाम लिखा होगा, कंपनी का आपका कॉमन सील लगा होगा, सबने सिग्नेचर किए होंगे, ए का नाम लिखा होगा और इसके पे लिखा होगा ट्वेंटी थाउजेंड शेयर और at face value ten rupees each, एक शेयर दस रुपए का। और ये हम किसको दे देंगे, ए, ये रखो। अब ए क्यों रखेगा, प्रूफ है कि उसने इस कंपनी में पैसा लगाया है। कितने रुपए लगाए हैं, तो जी दो लाख लगाए हैं। तो और कितने शेयर में पैसे लगाए हैं, तो बीस हजार शेयर में लगाए हैं। तो बेसिकली इस इस तरीके के शेयर को हम बोलते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल। तो जब कभी भी कंपनी ऑर्गेनाइज होगा तो कंपनी अपने पास, और कंपनी देखो कंपनी और बिजनेस अलग-अलग होता है, कंपनी और ऑनर अलग-अलग होता है। आपने स्टार्टिंग में देखा है सेपरेट एंटिटी के नाम से।
तो ये अलग है, ये अलग है। इसने पैसा इकट्ठा किया, शेयर्स को हर किसी को दे दे के इकट्ठा कर लिया या नहीं करा? कर लिया। तो हम चैप्टर में यही तो सीख रहे हैं कि पैसा इकट्ठा कहाँ से किया जाए। तो पहला पैसा इकट्ठा करने का सोर्स क्या है हमारा? इक्विटी शेयर। इक्विटी शेयर को क्या होता है, इसमें क्या डिफरेंस है, मैं एक एग्जांपल लेके करवाऊंगा। पहले तो देखते हैं कि शेयर्स क्या है, इसके बाद प्रेफरेंस शेयर, उसके बाद रिटेन अर्निंग। एक एग्जांपल लेंगे, उससे हमें इन तीनों के बीच का डिफरेंस समझ में आ जाएगा। प्रैक्टिकल एग्जांपल लेंगे हम, जिससे कि हमें इजीली डिफरेंस क्या हो इसका पता चल जाए। तो सबसे पहले शेयर्स, हर किसी कंपनी को क्या शेयर्स इशू करना जरूरी है? बिल्कुल। विदाउट शेयर के इशू करे हुए कंपनी नहीं चल सकता, कंपनी को शेयर इशू करना जरूरी है बिल्कुल। अब एक एग्जांपल देखते हैं, ध्यान से देखना, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट कवर होंगे और मे भी हो सकता है एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ जाए, ट्वेल्थ में तो आता है। खैर, मान लो कंपनी का सेल है, सेल मान लेते हैं हम एक लाख रुपए का, और कंपनी के खर्चे दो हो सकते हैं, एक होता है वेरिएबल कॉस्ट, एक होता है फिक्स कॉस्ट। वेरिएबल और फिक्स क्या है? वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जो कि जितना खर्चा करोगे उतना होगा, फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जो कि हमारा फिक्स ही रहता है। मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कंपनी का एक्सपेंस नाम दे देता हूँ, एक्सपेंस कंपनी का था चालीस हजार। अब बताना कंपनी ने कितना कमाया? साठ हजार। लेकिन इस साठ हजार में से मैंने नहीं माइनस किया हुआ, अभी अभी इस खर्चे में नहीं जोड़ा हुआ क्या क्या? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट और टैक्स, ठीक है, इसमें से मैंने अभी माइनस नहीं किया है। तो इस वाले साठ हजार को ना मैं एक सिंपल सा नाम दूंगा, अर्निंग बिफोर, यहां से लिख देते हैं earning before interest and tax, and tax. देखो अर्निंग मतलब मैंने कमाया है, अर्निंग का मतलब कमाया है, लेकिन इसमें से इंटरेस्ट और टैक्स अभी माइनस नहीं है। और इसको शॉर्ट फॉर्म में हम पता है क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम शॉर्ट फॉर्म में ई, और इसके बाद बी और आई और T, E B I T। इसको क्या बोलेंगे हम? E B I T, E B I T। और इसको हम profit before interest and tax भी बोलते हैं, जिसका मतलब क्या होगा? P B I T। तो कंपनी का मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया कि ई बी I T कितना है हमारा? साठ हजार। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें से इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पता है किस पे होता है? लोन पे होता है और डिबेंचर पे होता है। अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने टेन परसेंट रुपीस एक लाख रुपए का लोन लिया हुआ है, तो इसका ब्याज बता सकते हो क्या? एक लाख रुपए का मैंने क्या लिया हुआ है? कर्जा लिया हुआ है। कितने परसेंट वाला? दस परसेंट वाला। तो कितना ब्याज बन रहा है हमारा? दस हजार। सिंपल निकाल सकते हो। अब मैं इसको नॉर्मल बोल सकता हूं, एक लाख रुपए का टेन परसेंट वाला मैंने डिबेंचर, वहां पे लोन था, अब डिबेंचर कर रखा है मैंने रुपीज वन लाख, तो इसका भी इंटरेस्ट क्या बनेगा? सिंपल दस हजार रुपए का बनेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मान लो इंटरेस्ट मेरा दस हजार है, इसी एग्जाम्पल को लेते हैं, और इंटरेस्ट डिबेंचर पे बचे कितने? पचास। अब देखो ई बी आई टी था, इसमें से मैंने क्या घटा दिया है? आई, आई तो माइनस हो गया, अब क्या बचेगा? ई बी टी बचेगा हमारा, E B T, earning before interest, earning before tax, interest तो माइनस हो गया। मान लो सरकार को पचास परसेंट टैक्स देना है, तो माइनस कर देते हैं यहां से पचास परसेंट, पचास परसेंट टैक्स दे दो, कितने होंगे आपके बचे कितने? अब इसमें से क्या हट गया और टी, लेकिन हम इसको एक नाम दे देते हैं अर्निंग आफ्टर टैक्स, बोल सकते हैं क्या? इसमें से टैक्स माइनस हो गया, तो मैंने अभी यहां पे आपको बताया अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना हो गया हमारा, पच्चीस हजार रुपए। यहां तक समझ में आया? सबसे पहले मैंने आपको सेल्स दिया, उसमें से खर्चा माइनस किया, खर्चा माइनस करने के बाद जो आया उसे बोला मैंने ईबीआईटी, उसके बाद इंटरेस्ट माइनस किया तो ईबीटी, टैक्स माइनस कर दिया तो ईएटी, अर्निंग आफ्टर टैक्स। अब इस पैसे पे हकदार किसका है, कौन लेगा? सबसे पहले इसमें से हम माइनस करेंगे। हमारे शेयर्स दो तरीके के हैं, मैं शेयर्स की बात करूं, शेयर दो तरीके के हैं, ठीक है। एक है इक्विटी शेयर कैपिटल और एक है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, इक्विटी शेयर कैपिटल और preference share capital. Preference share capital जो है वो ऐसे दर्शाया जाता है, जैसे मान लो ten percent preference share capital rupees मान लेते हैं टेन थाउजेंड, या ten percent preference share capital, मैं रुपीस का सिंबल नहीं लगा रहा, दस हजार एट हजार लिखते हैं, ठीक है, एट हंड्रेड ईच। इसका मतलब पता है क्या है कि हमने, मैंने शेयर को नंबर में बदला जा सकता है। कितने नंबर ऑफ शेयर हैं? हजार, और एक शेयर पता है सौ रुपए का है। तो मैं यहाँ पे अगर इसका जो परसेंटेज निकालूं, प्रेफरेंस शेयर का जो परसेंटेज अगर मैं निकालता हूं, तो परसेंटेज के लिए मुझे वैल्यू चाहिए। वैल्यू कितना बनेगा यहाँ पे? एक लाख। एक लाख पे कितने परसेंट हमारा? टेन परसेंट, यानी क्या आया हमारा? दस हजार। इक्विटी शेयर भी मैं बता रहा हूं कि इक्विटी शेयर हमारा कितना है, number of शेयर मान लेते हैं दस हजार, सिंपल एग्जांपल के लिए, ठीक है। एट टेन ईच, एक कितने का है? दस का। ध्यान से समझना, ये पॉइंट समझोगे ना तो आपका पूरा चैप्टर आराम से कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा, जो टाइम लगना यही। तो अब क्या करेंगे, इस EAT में से सबसे पहले अधिकार ना इसको मिलेगा, किसको मिलेगा? प्रेफरेंस शेयर वाले को। प्रेफरेंस शेयर वाले को क्या देना होता है? उसको प्रॉफिट में से हिस्सा दे दो। लेकिन प्रेफरेंस शेयर वाले को प्रॉफिट में से हिस्सा एक फिक्स परसेंटेज के रूप में दिया जाता है, सारा नहीं दिया जाता, एक फिक्स परसेंटेज, जो कि कितना रखा हुआ है मैंने दस परसेंट, और जो वो परसेंटेज बन रहा है दस हजार। तो सबसे पहले मैं माइनस कर देता हूं प्रेफरेंस शेयर का प्रॉफिट। मैं भी इसको बस डॉट लगा रहा हूं, जो कि क्या आया दस हजार। अब बचे कितने? पंद्रह हजार रुपए, ठीक है। अब हम आएंगे लास्ट में किसके पास? इक्विटी शेयर। मैंने बोला भाई आपको पैसे देने हैं, इक्विटी शेयर वालों ने बोला ठीक है मुझे पैसे दे दो। तो क्या इसका कोई फिक्स परसेंटेज है? नहीं है। अब कंपनी चाहे तो पंद्रह का पंद्रह हजार इसे दे दे, और चाहे तो कंपनी कुछ बचा ले और फिर बाकी उसे दे दे। कंपनी बचाएगी।